और इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, दिल्ली में सीएनजी 2.5 रुपए प्रति किलो के हिसाब से अब महंगी हो गई है। दिल्ली में सीएनजी के दाम बढ़ गए हैं, 2 दिन में 5 रुपए महंगी हो गई है सीएनजी। अप्रैल में सीएनजी की कीमत 9 रुपए प्रति किलो महंगी हुई थी। वहीं दिल्ली में अब सीएनजी के जो दाम हैं वो 2.5 रुपए महंगी हो गई है। तो सीएनजी के दाम लगातार बढ़ रहे हैं, ऐसे में आम आदमी की जेब पर भी इसका साफ असर पड़ता हुआ दिखेगा। अप्रैल में सीएनजी के दाम 9 रुपए प्रति किलो महंगे हुए थे और अब 2.5 रुपए प्रति किलो के हिसाब से एक बार फिर सीएनजी के दाम बढ़ गए हैं। यानी कि एक और झटका यहां पर आम आदमी को सीधे लगता हुआ। और ऐसे में दिल्ली में सीएनजी गैस के दाम आपको बता दें कि अब 2.5 रुपए प्रति किलो के हिसाब से बढ़ गए हैं। यानी सीएनजी गैस एक बार फिर से महंगी हो गई है और इसका सीधा असर अब आम आदमी पर पड़ेगा, आम आदमी की जेब पर पड़ेगा। यानी कि एक बार फिर से आम लोगों के लिए परेशानी बढ़ी है क्योंकि सीएनजी के गैस के दाम अब बढ़ गए हैं। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के दाम आपको बता दें कि अप्रैल में ही बढ़े थे, पिछले महीने ही बढ़े थे, लेकिन अब फिर से 2.5 रुपए महंगी हो गई है सीएनजी गैस। 2 दिन में 5 रुपए का इजाफा हुआ है सीएनजी गैस के दामों में। और वहीं पाकिस्तान में संसद भंग करने के मामले में आज पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है, लेकिन उससे पहले वहां पर बड़ी खबर आ रही है। खबर है कि पाकिस्तान में सेना की बड़ी हलचल हो रही है और लाहौर में अर्धसैनिक बलों की तैनाती कर दी गई है और बताया गया कि ये तैनाती अगले 15 दिनों तक के लिए कर दी गई है। एक तरफ पाकिस्तान राजनीतिक संकट से गुजर रहा है और दूसरी तरफ सेना की हलचल बढ़ने से अटकलों का दौर और तेज हो गया है।
वहीं अमेरिकी साजिश के मुद्दे पर विरोधियों के हमले झेल रहे इमरान की अपनी ही पार्टी में बवाल हो गया। इमरान ने 31 मार्च को डंके की चोट पर कहा था कि विदेशी लोगों ने उनकी सरकार गिराने की चाल चली, जिसके बाद पाकिस्तान में ऐसा सियासी भूचाल आया जो संभाले नहीं संभला। लेकिन अब इस भूचाल की एंट्री इमरान खान की अपनी पार्टी में हो गई, जिससे इमरान का फायदा नहीं नुकसान होता दिख रहा है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के एक सांसद ने ही उन्हें दुनिया के सामने झूठा, गद्दार और ना जाने क्या कह डाला।
कल तक तुम्हारे साथ था गद्दार, अब उनके साथ हो गए जो गद्दार नहीं है।
इमरान खान के खिलाफ जहर उगलने वाले आमिर लियाकत यही नहीं रुके, बल्कि उन्होंने इमरान की उस चिट्ठी को भी झूठा बता दिया जिसे इमरान ढोल पीटकर दुनिया के सामने लाने वाले थे और कहने वाले थे कि उसी से बाइडन के प्लान की पोल खुलेगी।
जो चिट्ठियां लहरा लहरा के झूठे खत, जाली खत दिखाते रहे, जाली खत है वो।
इमरान खान कह रहे हैं कि उनकी सरकार गिराने के लिए जो प्लान बनाया गया उसके मास्टरमाइंड बाइडन है। लेकिन इमरान की पार्टी के सांसद ने जो बयान दिया उससे उनकी चाल उल्टी पड़ती दिखाई दी, क्योंकि आमिर लियाकत ने केवल इमरान की चिट्ठी को झूठा नहीं कहा, बल्कि उन पर पाकिस्तान की सेना के खिलाफ जाल बुनने का आरोप लगाया और बताया कि इमरान ने उस बाजवा की कुर्सी खींचने की कोशिश की जिसने उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचाया था।
तुमने।